बात है 11 मार्च 2011 की लखनु इस्थित बीबीडी कॉलेज परिसर के प्रिक्षग्रे डॉक्टर अकलेश दासगुपता आडिटोरियम में एक फिल्म दिखाई जा रही थी जिसका नाम था दे बीस्ट और जितने लोग उस फिल्म को प्रिक्षग्रे के अंदर देख रहे थे लगबख उतने ही लो उन्हें इस फिल्म को देखने की उच्छुपता इसलिये थी क्योंकि फिल्म के निर्देशक ने एक महीने पहले ही अपने क्रियेटिव टीम के साथ फिल्म से रिलेटेड एक ऐसा हाइप क्रियेट किया था जिससे लोग इस बात को जानने के लिए बेकरार थे कि आखिर फि मैनेजमेंट के सामने अपनी एक दूसरे फिल्म बनाने का प्रस्ताव रखा तो कॉलेज मैनेजमेंट ने बड़ी आसानी से उनका प्रस्ताव स्वीकार कर लिया फिल्म शुरू हो गई फिल्म का नाम था भारत वो एक ऐसा समय था कि उस समय पूरे बीबीडी परिसर में एक ही नाम की चर्चा थी और वो नाम था एसके प्रसाथ और यह उसी का असर था कि कॉलेज प्रिसर का हर वह व्यक्ति चाहे वो स्टूटेंट हो स्टाफ हो फेकल्टी हो या मैनेजमेंट से जुड़ा कोई भी आदमी हो हर कोई फिल्म भारत का हिस्सा बनना चाहता था मगर कई बार चीज़ें जितनी अच्छी दिख रही होती है उतनी अच्छी होती नहीं और एक दिन कॉलेज मैनेजमेंट के कहने पर एसके प्रसाथ को फिल्म भारत बंद करनी पड़ी क्यों बंद करनी पड़ी इस बात का कारण एसके प्रसाइट आज तक नहीं जान पाई मगर उनके इस प्रयास से उन्हें एक सफलता जरूर मिली कि उनके पास एक ऐसे टीम तयार हो गई थी जो उनके साथ फिल्म बनाने के लिए काम कर सकती थी और उसी टीम ने मिलकर एक संस्था का निर्मान किया जिसका नाम था सार्थक सांस्कृतिक सुसाइटी 2011 का साल बदलते ही एसके प्रसाइट की जिन्दगी में भी एक बहुत बड़ा बदलावाया और एसके प्रसाइट कॉलेज में धीरे धीरे गुम नाम होते गए लेकिन जैसे जैसे वो कॉलेज में गुम नाम हो रहे थे वैसे वैसे बाहर में उनका नाम हो रहा था और उसी का नतीजा ये हुआ कि एसके प्रसाइट ने अपनी संस्था सार्थक सांस्कृतिक सुसाइटी के बैनर तले बारा बंकी में एक फिल्म खुश्बू का निर्माण शुरू किया और फिल्म बनाने के कुछ महीनों के बाद ही उन्होंने लखनों में पहली बार अपनी शॉट फिल्म खुश्बू का मीडिया प्रिमेर शो किया मीडिया ने फिल्म की जम कर तारीफ की और कहा कि फिल्म खुश्बू को अंतरराश्ट्रेफ फिल्म महोसब में उत्तर प्रदेश की तरफ से प्रत्रेनेध्य दिद्व किया चाहिए और हुआ भी ऐसा ही फिल्म खुश्बू को कुछ अंतराश्ट्रे फिल्म महुतसब में भेजा गया जिसमें दैनिक जागर फिल्म फेस्टिवल, शानियावत फिल्म फेस्टिवल और गुजराथ फिल्म फेस्टिवल जैसे समारो शामिल है जहां 2011 में BBD कॉलेज परिसर में एक ही नाम की बहुत चर्चा थी ठीक उसी तरह 2012 में भी लखनों में एक फिल्म निर्देशक के रूप में एक नाम बहुत तेजी से चर्चा में आया और वो नाम था S.K. प्रसाथ का और इसी के बतौलत कुछ बाहरी संस्थाओं ने भी S.K. प्रसाथ के साथ मिलकर फिल्म बनाने का जिम्म लिया वैसे ही एक फिल्म थी पत्थ भरष्ट जिसका प्रेमेर शो भी किया गया और उस प्रेमेर शो के मुक्य अतिती थे उस वक्त के केमरेट मिनिस्टर श्री नावेद सिद्धिकी जी नावेद सिद्धिकी ने मच से वादा किया S.K. प्रसाथ से कि वो S.K. प्रसाथ के प्रयास को ततकालीन मुक्यमंतरी अखलेश यादर तक जरूर पहुचाएंगे S.K. प्रसाथ जी का प्रयास अखलेश यादर जी तक पहुचा कि नहीं ये तो कोई नहीं जानता लेकिन S.K. प्रसाथ की प्रतिभा लखनो से निकल कर दूसरे जिलों में पहुचने लगी थी और उसी का असर था कि उनके द्वारा आयोजित सार्थक फिल्म मेकिंग वरक्शॉप में लखनों के लावा दूसरे जिले के प्रतिभागियों ने भी हिस्सा लेना शुरू कर दिया उसके बाद इसके प्रसाथ ने सार्थक फिल्म मेकिंग वरक्शॉप के प्रतिभागियों को लेकर कुछ शॉट फिल्मों का निर्माट किया जिसमें रैली एक ऐसी फिल्म थी जिसमें जादेतर कलाकार लखनों से बाहर के जिलों के थे सार्थक फिल्म मेकिंग वरक्शॉप के दौरान ही बनी दो अन्य फिल्में संदेश और नीर ये सभी फिल्में सार्थक सांस्क्रितिक सुसाइटी द्वारा एवजित सार्थक फिल्म फेस्टिवल में बहुत सराई गई और चर्चा का विशे रही और 2012 से लेकर 2015 तक आते आते इसके प्रसाद उत्तर प्रिदेश के प्रतिभवान निर्देशकों में गिने जाने लगे मगर एक बार फिर परजितियां के खिलाफ होती चली गए और मुद्ध था उन्हीं के द्वारा बनाए गई फिल्म त्रिश्ण फिल्म का निर्मार बहुत जोर शोर से शुरू किया गया लेकिन पूरी शूटिंग होने के बाद फिल्म जब अपने फाइनल एडिटिंग स्टेज पर थी आचानक फिल्म की रॉ माटिरियल जिस हार्ड डिस्क में रखी गई थी वो हार्ड डिस्क खराब हो गई और लाख कोशिशों के बावजूद भी डाटा रिकावरी नहीं हो पाई जिसकी वज़े से फिल्म के कई हिस्सों को दुबारा शूट करना पड़ एक पूरे एडिटिंग प्रोसेस को भी दुबारा किया गया जिसकी वज़े से फिल्म बनने में लगभग तीन साल का समय लग गया फिल्म तकनीकी रूप से काफी पुरानी हो चुकी थी फिल्म का कंटेंट भी पुराना हो चुका था उसके बाद फिल्म के निर्देश के पुराशाग ने फिल्म से जड़े होए लोगों से कहा कि फिल्म के कुछ हिस्सों के शूटिंग तुबारा की जाए और उसे नए कलेवर के साथ पेश किया जाए मगर तब तक फिल्म से जड़े कलाकारों का फिल्म से मोभंग हो चुका था जिसकी वज़ा से इसके प्रसाद को फिल्म बंद करनी पड़ी और उस वक्त इस फिल्म से बहुत से लोग जड़े हुए थे जिनको जवाब देना इसके प्रसाद को बहुत मुश्किल हो रहा था उसी वक्त इसके प्रसाद अपनी कुछ व्यक्तिकत समस्याओं से भी घेरे हुए थे नतीजा ये हुआ कि इसके प्रसाद भीतर ही भीतर तूटते गए दो दोर उनके जिन्दगी का वो दोर था जहां वे अपने आपको रोज टूटता हुआ पाते थे और जितने कम समय में और जितनी तेजी से उन्होंने उत्तर प्रदेश में अपनी पहचान बनाई थी उतनी ही तेजी के साथ एसके प्रसाद गुमनामी के अंधेरे में गुम होते चले गए लेकिन अभी भी कुछ लोग ऐसे थे जो उनके व्यक्तित्व और उनके प्रतिभा से बहुत प्रभावित थे और उनके साथ जोड़कर अभी उनके साथ काम करना चाहते थे और उन्होंने ही मिलकर उनके साथ 2015 में सार्थक फिल्म मेकिंग वरक्शॉप में हिस्स लिया और शॉर्ट फिल्म सार्थी का निर्माड किया इसी बीच उनके फिल्म रिस्पॉंसिबिलिटी के लिए उन्ही यूपी फिल्म फेसिवल में सर्वश्रेष्ट निर्देशक का सम्मान मिला बेशक फिल्म त्रशना ने इसके प्रसाद को तोड़ा था मगर इसके प्रसाद ने उस फिल्म से सीखा भी बहुत कुछ था और उसी का नितिज़ था कि अब उन्होंने फिचर फिल्म बनाने का जिम्मा लिया तो वो पूरी योजनाबत तरीके से लिया और बहुत कम समय के अंदर उन्होंने एक फीचर फिल्म महारिब का निर्माण कारे पूरा कर दिया लेकिन फिल्म के प्रदेशन की प्रक्रिया जरा लंबी और मुश्किल थी जो अकेले और संसाधन हीन इनसान के लिए आहसान नहीं थी तो इस बीच उन्होंने एक म्यूजिक वीडियो तेरी सूरत का निर्माण किया जो के फिल्म महारिब का प्रमोशन गीत थे इसे लोगोंने बहुत पसंद भी किया 2018 आते आते इसके प्रसाद ने अपनी जिन्दगी का एक बहुत बड़ा डिसीजन दिया और अब वो बीबीडी की जगा बारबंकी इस्थित जहांगीराबाद मीडिया इंसिट्यूट का एक हिस्सा बने जहां पर वे बताओर निर्देशक बच्चों को फिल्म में निर्माण का प्रशिक्शन दे रहे थे और इसी दोरान उन्होंने कुछ शॉर्ट फिल्मे बनाई थी जिनके नाम है हैपी बर्थडे, परसिप्शन, विनायक और रहबर इसी दोरान उनकी फीचर फिल्म महारिब का सेंसर सर्टिफिकेट भी प्राप्त हो चुका था लेकिन बहुत ही जल्दी उन्हें इस बात का हैसास हो गया था कि उनके लिए जतना मुश्किल सेंसर सर्टिफिकेट लेना था उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल था फिल्म महारिब को रिलीज करना वो एक ऐसी चुनोती से लड़ा रहे थे जिसमें उनके जीतने के उमीद लगभग ना के बराबर थी मगर विहार नहीं माले और अपना प्रयास जारी रखा इसी बीच निराशा और अवसाद छेल रहे उनके पिता इवम सार्थक सांस्क्रितिक सुसाइटी के संस्थापक स्वर्गे सूरिया नेंद सूरियाकर जी का देहानत हो गया वो वक्त उनके लिए काफी मुश्किल था मगर उनका संघर्ष जारी रहा और आखिर उनकी मेहनत रंग लाई और उनके फिल्म महारिव सिनेमा हौल में रिलीज हुई यहां एक बात उलेखनी है कि फिल्म महारिव का पूरा निर्माण कार उत्तर प्रदेश में समपन हुआ था और ऐसे फिल्म का PVR से रिलीज होना अपने आप में एक महत्व बून बात थी जिसकिसी ने भी महारिब देखी उन्होंने जितनी तारीफ फिल्म की की उतनी ही इसके प्रसाद के प्रयास की भी की महारिब के जरीए वे उस चीज को साबित कर चुके थे जिसके लिए लोगों ने उनकी बहुत आलोचना की थे मगर उन्हें अपनी जीत तो मिल गई थी लेकिन जीत को पाने के दौरान वे बहुत कुछ हार चुके थे उन्ही में से एक थे उनके पिता सूरियानंद सूरियाकर जी एसके प्रसाद बच्पन से ही अपने पिता के बहुत करीब थे और सूरियानन्द सूरियाकर जी भी इसके प्रसाद से बहुत उम्मीद रखते थे जिने प्रसाद जी ने पूरा भी किया मगर तब तक उनके पिता उनके जीवन में नहीं रहे अपने पिता के उतरार्ध जीवन का संघर्श उन्होंने बहुत करीब से देखा इसलिए उन्होंने पिता सम्मान में उम्मीद नाम की एक श्रंकला शुरू की जिसमें संसाधन विहीन लेखकों को अच्छे कहानियों पर शॉर्ट फिल्म बनाने का जिम्मा दिया और उम्मीद की पहली कड़ी में युवा लेखक नरपेंद सिंग की कहानी पर फिल्म जनेव और अमित चौदरी की कहानी पर फिल्म सावजनी बनाई विनोद सांकला कलमकार की कहानी पर मर्द तो विनै कुमार मिश्रा की कहानी पर आधारित फिल्म होली बनाई लोगडाउन से पहले वे महेंद्र भीश्म की कहानी पर आधारित फिल्म त्रासदी की शूटिंग पूरी कर चुके थे जो अब लगभग बनकर तयार है एक और जहां उनकी पहली वेब सिरीज इश्क क्रोनिकल्स रिलीज होने वाली है वहीं दूसरी तरफ वह अपने पिता सूरियानंद सूरियाकर की कहानी पर आधारित फिचर फिल्म अंतिम संसकार की शूटिंग दोबारा शुरू करने के इंतजार में है वहीं लॉक्डाउन के तोरान उनकी बनाई कई डॉक्यमेंटरी संकट में एंटर्टेन्मेंट मजबूर मजदूर करोना की कहानी पार्ट वन और पार्ट टू और डार्क डेज यूट्यूब पर काफी पसंद किये जा रहे हैं आखिर क्या है उनके अंदर जो उन्हें दूसरों से अलग बनाता है सबसे पहली चीज ये कि अभी तक उन्होंने जितनी भी रचनाई लिखी हैं सबका मूल भाव या तो किसी सामाजिक समस्या को उजागर करना है या फिर कोई ना कोई संदेश देना है और ठीक यही बात उनके फिर्मियों के लिए भी लागू होती है यानि वो अपने इस्तर पर सामाजिक सेवा कर रहे हैं दूसरी बात ये कि उन्होंने अपने मकसद के लिए कभी भी पैसे को आड़े नहीं आने दिया जो चीज सिर्फ पैसे की जा सकती थी उसके लिए उन्होंने हार नहीं मानी बर्कि खुद उस काम को सीखा और पूरा किया और ये उनके सीखने के प्रवरत्ती का ही नतीजा है कि सिर्फ लेखन में अपना करियर शुरू करने वाले एसके प्रसाद अपने फिल्मों की कथा, पढ़ कथा, समबाद, कई बार गीत तक लिखते हैं फिल्म का निर्देशन और वीडियो अडिटिंग भी वो खुद ही करते हैं यहां उनलेखनी है कि कभी उनके पास फिल्म निर्मार की तकनीक सीखने के लिए पैसे नहीं थे आज वो खुद इतने सक्षम है कि लोग उनसे फिल्म निर्मार का प्रस्टिक्शन ले रहे हैं यह उनके भीतर की मजगूत एक शक्ति को जाहिर करता है तीसरी बात उनके फिल्म बनाने का उद्देश एकदम सपष्ट और महतवपूर्ण है वो चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में सिर्फ फिल्मों के शूटिंग नहों बलकि यहां फिल्में भी बन ताकि प्रदेश के प्रतिभाओं का बखू भी इस्तिमाल हो सके लोगों को रोजगार मिले और यहीं वो कर रहे हैं क्योंकि उन्हें कला और प्रतिभाओं दोनों को ही परखने की शम्ता है और शायद यही वज़ा है कि कलाकार चाहें उनसे बड़ा हो या छोटा सभी उनका सम्मान करते हैं उनके साथ कांग की ये कलाकारों का मानना है कि उनको कलाकार का सुर्फ श्रेष्ट निकालना आता है कुछ सालों पहले अकेले ही साथक सांस्कृतिक सुसाइटी का सफर शुरूर करने वाले एसके प्रसाद जी के साथ आज कई लोग कंधे से कंधा मिला कर अपना मिशन पूरा करने में लगे हैं ये पूछने पर कि इतनों दुनों में क्या पाया वो कहते हैं कि सबसे मुश्किल होता है लोगों की उम्मीद को जिन्दा लखना है और जब आप खुद ही लोगों के उम्मीद बनने लगें तो समझ लीजिए कि आप कुछ अच्छा कर रहे हैं और मुझे लगता है कि मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ अच्छा कर रहा है अच्छा कर रहा है